नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल क्रिकेट में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जो आपका सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है उसी के ऊपर discussion वो करने वाले हैं कि आपको Reet2022 की तैयारी करनी चाहिए या फिर 2nd Grade की या फिर 1st Grade की, है ना। ज़्यादा हमारा फोकस है वो रीट के ऊपर रहेगा क्योंकि इन दोनों के बीच आपका कोई डाउट नहीं है। ये डाउट आपका क्लियर है, या तो आपने 2nd Grade की तैयारी वो स्टार्ट कर दी थी या फिर 1st Grade की स्टार्ट कर दी थी। लेकिन जैसे ही मुख्यमंत्री जी ने रीट का नाम लिया कि 14 और 15 मई को रीट का एग्ज़ाम होगा, तब आपके मन के अंदर ये डाउट आ गया कि मैं रीट की तैयारी कर लूँ क्योंकि मैंने अभी 3 महीने पहले तक रीट की तैयारी की थी, तो वापस से रीट की तैयारी करूँगा तो वापस से रिवीजन करना पड़ेगा और जल्दी ही सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके अलावा आपने ये भी देखा कि रीट के अंदर कितनी पोस्ट हैं, लगभग 20,000 पोस्ट हैं, जबकि 2nd Grade के अंदर पोस्ट हैं कितनी, 10,000 हैं, और 1st Grade के अंदर पदों की संख्या कितनी है, सिर्फ 6,000 है, ठीक है। तो आपका एक डाउट ये भी हो सकता है कि इसमें पदों की संख्या वो सबसे ज़्यादा है, लेकिन इसकी हकीकत भी आप थोड़ी सी ना समझने की कोशिश करना। मैंने आज सुबह ही टेलीग्राम चैनल के ऊपर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे आपको डाला था कि शाला दर्पण वेबसाइट पे कितने पद हैं वो खाली हैं ना, लेवल सेकंड में कितने पद हैं और लेवल फर्स्ट में कितने पद हैं। तो उसको भी आप थोड़ा सा देखना और थोड़ा समझने की कोशिश करना कि फ़ायदा किसको होगा, लेवल फर्स्ट वालों को होगा या फिर लेवल सेकंड वालों को होगा, ठीक है। पूरा वीडियो देखेंगे तो आप अपना निर्णय ज़रूर कर लेंगे कि आपको किसकी तैयारी है वो करनी चाहिए और तैयारी के अंदर जुट जाना चाहिए, ठीक है। जितनी ज़्यादा आप लेट कर रहे हैं उतना ही अपने आप को पीछे कर रहे हैं, ठीक है, सिलेक्शन से। तो हम बात करते हैं Reet2022 में मुख्यमंत्री जी ने कहा कि टोटल 20,000 पदों होंगे, ठीक है। लेकिन आप इसको भी थोड़ा सा देखेंगे तो अभी जो आज की स्थिति है शाला दर्पण वेबसाइट में, वहाँ पे लेवल फर्स्ट में पदों की संख्या खाली कितनी है, लगभग 34,000 के आसपास पदों खाली हैं, है ना। और लेवल फर्स्ट में आप देखेंगे तो, सॉरी, लेवल सेकंड में आप देखेंगे तो 24,000 पदों वो खाली हैं, ठीक है। ये आज की बात है, आज सुबह इतने पदों वो खाली थे। तो इसमें से जो आपकी अभी वैकेंसी आ रही है 32,000 की, जिसकी मान लीजिए ज्वाइनिंग हो जाएगी मई जून जुलाई, जब भी ज्वाइनिंग देगी गवर्नमेंट, तो उसमें से ये जो टोटल पद हैं इसमें से लेवल सेकंड के पद कम हो जाएँगे और लेवल फर्स्ट के भी पद वो कम हो जाएँगे। जो खाली पद उसके बाद बचेंगे उसमें आपको अनुपात है वो एक अनुपात सॉरी दो अनुपात एक का नज़र आएगा। दो अनुपात एक का मतलब क्या है, लगभग लेवल सेकंड में जितने पद खाली होंगे उससे जस्ट डबल पद किसमें खाली मिलेंगे, लेवल फर्स्ट के अंदर मिलेंगे। तो लेवल फर्स्ट में पदों की संख्या वो ज़्यादा आएगी इस बार। जो नई रीट है 2022 उसमें आप देख लेना लेवल सेकंड के अंदर पद हैं वो लगभग आपको 7000 के आसपास मिलेंगे और लेवल फर्स्ट के अंदर आपको 13000 पदों के आसपास पदों की संख्या वो होगी, ठीक है। कारण मैंने बता दिया। अभी आप देखेंगे तो जैसे ही Reet2021 के ऊपर जो टीचर वाली भर्ती है उसकी ज्वाइनिंग होगी 32,000 पदों के ऊपर, उसके बाद जो खाली पद रहेंगे उसमें लेवल फर्स्ट के पदों लगभग डबल होंगे, तो इनकी वैकेंसी भी लगभग डबल है वो आएगी, ठीक है। दूसरा कारण लेवल फर्स्ट में पदों की संख्या ज़्यादा खाली होने का एक केडर है प्रबोधक नाम से, है ना। प्रबोधक नाम से एक केडर आपने देखा होगा, नाम सुना भी होगा आपने। तो प्रबोधक का जो केडर है वो धीरे धीरे समाप्त हो रहा है, धीरे धीरे समाप्त हो रहा है मतलब जो भी टीचर पहले बने हुए हैं, मतलब जो प्रबोधक लगे हुए हैं, जिनका रिटायरमेंट हो रहा है, तो वो पद वापस से प्रबोधक को नहीं दिया जा रहा है। जैसे अगर वो लेवल फर्स्ट से प्रबोधक हैं तो वो जो खाली सीट होगी वो लेवल फर्स्ट में गिनती में आ जाएगी। अगर वो लेवल सेकंड से है रिटायरमेंट होगा तो वो पद वो लेवल सेकंड की गिनती में वो आ जाएगा, ठीक है। लेकिन इन प्रबोधक में आप रेशियो देखेंगे तो इसमें ज़्यादातर हैं वो लेवल फर्स्ट के हैं, लेवल सेकंड के बहुत कम है। तो ये भी एक कारण है कि लेवल फर्स्ट के पदों वो ज़्यादा खाली होंगे, ज़्यादा स्पीड से खाली होंगे, तो इनके पदों की संख्या भी ज़्यादा आएगी, लगभग डबल आप मान सकते हैं जो नई रीट आएगी उसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे ये सात हज़ार पद हैं आपके जो सब्जेक्टों के अंदर बटेंगे तो किसी भी सब्जेक्ट के अंदर मेरे को नहीं लग रहा कि दो हज़ार से ज़्यादा पद हैं वो आने वाले हैं, ठीक है। एक सबसे बड़ा कारण ये है, एक कारण तो ये है कि आपके पदों की संख्या वो बहुत कम होगी। दूसरा कारण क्या है, दूसरा है कि यहाँ पे आप देखेंगे, मान लीजिए एग्ज़ाम एक होती है या फिर दो होती है, उसके ऊपर भी हम discussion वो करने वाले हैं। लेकिन पहले चाहे एग्ज़ाम एक हो चाहे दो हो, है ना, एक एग्ज़ाम हुई तो फिर आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक बात है, क्योंकि तब तो Reet2021 से पेपर मेरे हिसाब से कोई ईजी नहीं बन सकता। सबसे ईजी पेपर आप इसको कह सकते हैं, इससे तो पेपर टफ ही आएगा। तो ये ऐसे के ऐसे कैंडिडेट हैं वो वापस से सिलेक्ट हो जाएंगे 2022 के अंदर। अब मान लीजिए एग्ज़ाम दो होती हैं तो भी फर्स्ट जो एग्ज़ाम होगी, जो पात्रता परीक्षा होगी, उसका वेटेज रहेगा बीस परसेंट का, ठीक है। बीस परसेंट या तीस परसेंट या दस परसेंट जो भी गवर्नमेंट कहेगी उतना वेटेज है वो रहेगा, और उतना भी काफ़ी होता है क्योंकि कंपटीशन एग्जाम में या फिर रीट की एग्जाम के अंदर आप देखेंगे कंपटीशन वो बहुत ज़्यादा है ना, पॉइंटों के अंदर भी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट वहाँ जाते हैं, तो चाहे वेटेज बीस परसेंट हो चाहे दस परसेंट हो, उससे भी फ़र्क वो पड़ेगा। और आपने देखा भी होगा, अब जिसके बीए के अंदर या जिसके ग्रेजुएशन में एक के एक स्टूडेंट है जिसके फिफ्टी परसेंट है और एक स्टूडेंट है जिसके सेवेंटी परसेंट है, तो ये दो परसेंट जो ग्रेजुएशन के ऊपर उनको मिल रहे हैं वेटेज के कारण, ये भी बहुत होते हैं, है ना। तो वही वेटेज वापस से आपको चाहे दो एग्ज़ाम हुई चाहे एक एग्ज़ाम हुई, दोनों के अंदर ये एक परसेंट या दो परसेंट का अंतर वो रहेगा, वो भी बहुत ही ज़्यादा होता है क्योंकि पोस्टें बहुत कम आने वाली हैं, ठीक है। इसके अलावा हम और discussion करें तो आप देखना मुख्यमंत्री जी ने सिर्फ कहा है कि चौदह और पंद्रह मई को एग्ज़ाम होगी, ठीक है। ऐसा तो उन्होंने दो साल पहले फ़र्स्ट ग्रेड के लिए भी बोला था और अभी भी आपने देखा होगा लगभग एक या दो महीने से हर नेक्स्ट वीक के अंदर विज्ञप्ति आ रही है सेकंड ग्रेड की और फ़र्स्ट ग्रेड की, लेकिन अभी तक विज्ञप्ति है वो नहीं आई है, ठीक है। तो इन्होंने सिर्फ बोला है। और दूसरा आप ये भी समझदार हैं कि किसके लिए रीट का आयोजन होगा, क्योंकि अभी तक नया कोई सेशन वो नहीं निकला है, ना बीएड का निकला है, ना बीएसटीसी का निकला है, ना बीएससी बीएड का निकला है। अभी भी वही स्टूडेंट हैं जिन्होंने Reet2021 की एग्ज़ाम दी है। तो ये एग्ज़ाम मेरे हिसाब से मई की बजाय सितंबर में होने के चांस हैं वो ज़्यादा हैं। मुख्यमंत्री जी ने सिर्फ कहा है, है ना, उसके बाद अभी तक ना तो विज्ञप्ति आई है कोई, और उसके अंदर फिर नियमों में संशोधन भी होगा तो उसमें भी समय लगेगा। तो मेरे अनुसार बहुत कम संभावना है, एक परसेंट चांस है कि मई के अंदर एग्जाम हो, ठीक है। तो दूसरा कारण ये मान सकते हैं इसकी एग्ज़ाम से पहले पहले आपकी सेकंड ग्रेड या फ़र्स्ट ग्रेड की एग्ज़ाम है वो हो जाएगी। अगर दो एग्ज़ाम होती हैं तो पहली एग्ज़ाम आपने क्लियर कर रखी है, उससे पेपर वो टफ ही आएगा। आप मान लीजिए आपका स्कोर बहुत कम है, मान लीजिए एक सौ दस है या फिर सौ के आसपास है, तो आप पात्रता जो परीक्षा होगी उसके एक महीने पहले या फिर डेढ़ महीने या दो महीने की तैयारी आपके लिए बहुत होगी, है ना। दो महीने के अंदर आप आराम से जो पेपर आएगा उस हिसाब से अच्छा स्कोर है वो कर पाएंगे, ठीक है।
तो पात्रता परीक्षा होगी तो वो एग्ज़ाम भी मेरे अनुसार पहली एग्ज़ाम आपकी सितंबर से पहले कोई चांस नहीं है। मैंने आपको कारण बता दिया। एक तो कारण है कि अभी नया सेशन है वो मिला नहीं है, नए स्टूडेंट है वो नहीं मिले हैं ना। जो स्टूडेंट जिन्होंने पहले रीट की एग्ज़ाम दी थी अभी तक सिर्फ वही स्टूडेंट है, न्यू स्टूडेंट आएंगे तो उसके बाद ही शायद रीट का आयोजन होगा। दूसरा कारण क्या है, लगभग 25 लाख के आसपास फॉर्म आए थे Reet2021 में, ठीक है। तो आवेदन की संख्या इसमें लाख या 2 लाख बढ़ने वाली है, कम नहीं होगी, है ना। तो इतनी बड़ी परीक्षा का आयोजन भी 3 से 4 महीनों में कराना मेरे हिसाब से थोड़ा सा कम ही है, है ना, कम ही चांस है कि इतनी बड़ी एग्ज़ाम हो पाए। वो भी तब जब अभी बोर्ड है वो टेंथ की एग्ज़ाम लेगा, ट्वेल्थ की एग्ज़ाम देगा लेगा, तो बोर्ड के पास काफ़ी काम है, है ना, काफ़ी काम है। बोर्ड अभी एग्ज़ाम के अंदर बिजी होगा, तो ये भी एक बड़ा कारण है। दूसरा कारण आप ये भी मान सकते हैं कि मई के आसपास ही, अप्रैल, मई और जून, इन 3 महीनों के अंदर ही किसकी एग्ज़ाम होती है, कॉलेज वाली एग्ज़ाम होती है। तो एक कारण वो भी है कि इतनी बड़ी परीक्षा के लिए सेंटर वो नहीं मिलेंगे, है ना। तो मैंने आपको 3-4 कारण बता दिए हैं। मई के अंदर एग्ज़ाम होने के चांस है वो बहुत कम है। अगर 2 एग्ज़ाम हुई तो वापस से नियमों के अंदर संशोधन करना पड़ेगा, तो सबसे बड़ा कारण तो यही है कि वापस से एग्ज़ाम हो ही नहीं सकती, ठीक है। और अगर एक ही एग्ज़ाम हुई तो फिर कोई औचित्य रहेगा नहीं, क्योंकि वापस से ये Reet2021 में जिनके अच्छे नंबर हैं वापस से होम डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई कर देंगे, जैसा कि 2018 के अंदर हुआ था। लेकिन 2016 में एक कारण ये भी अच्छा था कि 2016 में पदों की संख्या 15,000 थी और 2018 में पदों की संख्या कितनी थी, 54,000 थी, ठीक है। तो इतना ज़्यादा प्रभाव वो पड़ा नहीं था। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो पदों की संख्या लगभग जस्ट एकदम से आधी है, है ना, एकदम से आधी हो रही है लेवल सेकंड के अंदर, तो इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। इसकी बजाय अगर आप nd Grade की तैयारी करते हैं तो 2nd Grade के अंदर पदों की संख्या कितनी है, 10,000 है ना, 10,000 पद हैं। लेकिन उसमें आप देखेंगे तो जो मेन आपके सब्जेक्ट होते हैं 6, उनमें किसी भी सब्जेक्ट में हज़ार से पद वो कम नहीं आएंगे ना, 1000 से पद किसी भी सब्जेक्ट के अंदर जो आपके मेन 6 सब्जेक्ट होते हैं, हिंदी है, इंग्लिश है, एसएसटी है, है ना, साइंस है, मैथ है, तो इनमें पदों की संख्या 1000 से कम वो नहीं आएगी, ठीक है, 1000 से ज़्यादा ही होगी। अगर आपके मैथ सब्जेक्ट है या फिर साइंस सब्जेक्ट है तो आपके लिए गोल्डन चांस है। मैथ के अंदर लगभग 2000 पदों की संख्या होने वाली है, तो इतने ज़्यादा पद 10 साल बाद आ रहे हैं, तो आपके लिए गोल्डन चांस है। अच्छी तैयारी करेंगे तो आराम से इसमें सिलेक्शन वो हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप मैथ से हैं तो आपको रीट के बारे में सोचना भी नहीं है, रीट के बारे में आपको बिल्कुल नहीं सोचना। आपका सिर्फ एक ही टारगेट होना चाहिए कि मैं 2nd Grade लगूंगा, सीधा लगूंगा, डायरेक्ट लगूंगा, है ना। तो आपको 2nd Grade की तैयारी वो करनी चाहिए। st Grade की तैयारी उनके लिए फ़ायदेमंद वो रहने वाली है जिन्होंने मान लीजिए लास्ट एग्ज़ाम वो दी थी 2018 वाली, और वो एक एक्सपीरियंस उनके पास है, चाहे उस टाइम आपने तैयारी नहीं की थी फिर भी एक एग्ज़ाम का आपके पास एक्सपीरियंस है कि किस प्रकार का पेपर आता है, किस प्रकार से आपको तैयारी वो करनी पड़ेगी, तो वो एक्सपीरियंस आपके काम आएगा। और फिर अभी रीट है, रीट के साथ ही 2nd Grade है, साथ ही st Grade है, तो सबकी एग्ज़ाम वो एक साथ आ रही है। तो कुछ बंदे रीट के लग जाएंगे, कुछ बंदे वो 2nd Grade की तैयारी करेंगे। आपके पास अच्छा चांस है, जिसके पास एक्सपीरियंस है थोड़ा सा और अच्छी तैयारी है, है ना, उनको st Grade की तैयारी वो करनी चाहिए, सिलेक्शन के चांस इसमें ज़्यादा हैं, ठीक है।
2nd Grade की तैयारी मैंने आपको बता दी है। अगर आप सिर्फ रीट की तैयारी करना चाहते हैं तो रीट से अच्छा ऑप्शन आपका चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको 2nd Grade को ऑप्शन वो मानना चाहिए। और जो मेन सब्जेक्ट हैं जैसे ज्योग्राफी है जिसमें पदों की संख्या 1st Grade में ज़्यादा आ रही है, पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री है, हिंदी है, तो इनको आप 1st Grade को प्रायोरिटी वो देनी चाहिए, है ना। 1st Grade के अंदर भी पद अच्छे हैं तो 1st Grade की आप तैयारी करेंगे तो उसमें सिलेक्शन के चांस है वो ज़्यादा होंगे। 2nd Grade के अंदर मैंने आपको बता दिया, अगर आप सिर्फ रीट की एग्जाम देना चाहते हैं, चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो ना, कोई भी सब्जेक्ट हो, तो रीट से अच्छा ऑप्शन आपके पास 2nd Grade है। और अगर आप साइंस स्ट्रीम से हैं, साइंस या मैथ्स से हैं, तो आपके लिए 2nd Grade बेटर ऑप्शन है रीट की बजाय या फिर 1st Grade की बजाय, ठीक है। और रीट की तैयारी किसको करनी चाहिए, तो मेरे अनुसार जो अभी बीएड के अंदर एडमिशन लिया, मतलब बीएड फर्स्ट ईयर के अंदर है, उनके लिए रीट है वो अच्छा ऑप्शन है। रीट की तैयारी उनको स्टार्ट है वो कर देनी चाहिए, क्योंकि जितने टाइम में उनके पास ये डिग्री आएगी 2nd Grade की, सॉरी बीएड की, है ना, तो उतने टाइम से पहले पहले 2nd Grade की एग्ज़ाम हो जाएगी और 1st Grade की भी एग्ज़ाम हो जाएगी, है ना। तो आपके पास क्वालिफिकेशन नहीं है 2nd Grade की एग्ज़ाम देने का और ना ही 1st Grade की एग्ज़ाम देने का, तो आप रीट की तैयारी कर सकते हैं। रीट के अंदर आपके लिए अच्छे चांस हैं वो बन सकते हैं, ठीक है। तो जिन्होंने बीएड के अंदर या बीएसटीसी के अंदर एडमिशन लिया है उनको मेरे हिसाब से रीट की तैयारी वो करनी चाहिए। बाकियों के लिए 2nd Grade और 1st Grade रीट से अच्छा ऑप्शन है, मैंने आपको पूरा समझा भी दिया है। मेरे हिसाब से दो एग्ज़ाम हुए या फिर एक एग्ज़ाम हुई तो भी एग्ज़ाम होने के चांस है वो मई में नहीं है, मई में एग्ज़ाम बिल्कुल नहीं हो सकती। ये सिर्फ एक मतलब कथन था जो दे दिया मुख्यमंत्री जी ने, जो ऐसा कि 1st Grade में भी दिया था दो साल पहले कि तीन हज़ार की वैकेंसी आएगी, ठीक उसी प्रकार का ये कथन है कि रीट की वैकेंसी वो आएगी, है ना। मेरे हिसाब से बिल्कुल नहीं एग्जाम होगी। बाकी आपका अपना निर्णय है, आप जो भी डिसीजन लेंगे वो अच्छा ही लेंगे, क्योंकि आपका कैरियर पूरा इसी के ऊपर टिका हुआ है, ठीक है। तो आप तो मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश की है, बाकी डिसीजन आपको लेना है, निर्णय आपको लेना है और आप अपने लिए अच्छा ही निर्णय लेंगे, ठीक है। मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ। इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।